Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बिहार में जो है मुख्यमंत्री के द्वारा kanya vivah योजना के अंतर्गत जो है यहाँ पे कन्याओं को जो यहाँ पे विवाह के लिए यहाँ पे अनुदान दिया जाता है, यानी कि विवाह अनुदान जो यहाँ पे दिया जाता है। तो आज के इस में आपको हम जानकारी देने वाले हैं कि कौन कौन जो है इसमें आवेदन कर सकते हैं, किस प्रकार से आपको आवेदन करना है और किस प्रकार से आप लोगों को जो यहाँ पे फॉर्म डाउनलोड करना है। क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से जो यहाँ पे आवेदन होता है। तो दोनों चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में आपको हम जानकारी देने वाले हैं, कौन कौन सा कागजात लगने वाला है और कितना आप लोगों को लाभ मिलने वाला है, सब कुछ आज के इस वीडियो में आपको हम जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना उसके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज के वीडियो। दोस्तों, kanya vivah योजना के अंतर्गत जो है दो तरीके से यहाँ पे आवेदन होता है। सबसे पहला तरीका है यहाँ पे ऑनलाइन। तो ऑनलाइन जो आवेदन होता है दोस्तों वो जो सर्विस प्लस के माध्यम से, अभी जिस वेबसाइट पे मैं हूँ इस वेबसाइट के माध्यम से आप लोग जो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल जो है सभी जिलों के लिए यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन की सुविधा नहीं है, यानी कि सभी जिलों के लोग जो है यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकते हैं। कुछ ही जिलों के लोग जो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, वो भी एक दो जिले का ही यहाँ पे जो है नाम अभी जोड़ा गया है। तो ऐसे में जो है अभी ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे संभव नहीं है। तो आज के इस वीडियो में आपको हम जानकारी देने वाले हैं कि किस प्रकार से आपको ऑफलाइन आवेदन करना है। यहाँ पे जो ऑफलाइन आवेदन होता है दोस्तों उसके लिए आपको जो यहाँ पे फॉर्म डाउनलोड करना होता है और फॉर्म भरकर आपको जो यहाँ पे ऑफलाइन आवेदन करना होता है। तो सबसे पहले kanya vivah योजना के बारे में पूरा डिटेल में जानने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको जो इस वेबसाइट पे आना होगा। आपको करना क्या होगा, आपको जो अपने गूगल में टाइप करना होगा YTDC। आप ये जो देख रहे हैं ये आपको जो अपने गूगल में टाइप करना है। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस लिंक पर क्लिक करके आपको जो इस वेबसाइट पे चले आना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप देख पाओगे सरकारी योजना में मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना 2021। अगर आप जो ये वीडियो कुछ दिन बाद देख रहे हैं तो आपको जो ये नीचे पोस्ट मिल जाएगा, आपको थोड़ा सा नीचे देख लेना, आपको जो ये पोस्ट देखने को मिल जाएगा। अगर फिर भी नहीं मिलता है तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको जो सर्च का आइकन दिखेगा इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पे टाइप करना है मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना, तो आपको ये जो पोस्ट है वो मिल जाएगा। तो आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। इसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार से आपका जो एक पोस्ट ओपन होकर चला आएगा। इस पोस्ट में आपको पूरी जानकारी दी हुई रहेगी कि किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे आवेदन करना है, कौन कौन लोग आवेदन कर सकते हैं, किस प्रकार से आपको फॉर्म डाउनलोड करना है, क्या क्या कागजात लगने वाला है, सब कुछ आपको जो इसमें डिटेल में जानकारी मिल जाएगा। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको जो यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे कि क्या है यह योजना, इसके बारे में जानकारी दिया गया है, इस योजना के तहत मिलने वाला लाभ। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जानकारी दिया जा रहा है कि इस योजना के अंतर्गत बालिका के विवाह के समय जो है यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये की राशि दी जाती है, यानी कि बालिका का विवाह हो चुका है, लड़की का विवाह हो चुका है, तो ऐसे में जो उनको पाँच हज़ार रुपये का जो है यहाँ पे राशि दिया जाता है, जो कि शादी अनुदान के रूप में यहाँ पे दिया जाता है। उसके बाद आपको नीचे करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको जो यहाँ पे जानकारी दिया गया है इस योजना का लाभ लेने के लिए योग्यता योग्यता यही है दोस्तों कि लड़की का जो उम्र होगा वो जो अठारह वर्ष से ज़्यादा रहेगा और लड़के का जो उम्र रहेगा वो जो इक्कीस वर्ष से ज़्यादा रहेगा। साथ में जो लाभार्थी परिवार होंगे उनके पास जो बीपीएल कार्ड होना चाहिए, यानी कि राशन कार्ड उनके पास होना चाहिए या फिर बीपीएल कार्ड होना चाहिए, यानी कि गरीबी रेखा से नीचे आने चाहिए, तभी वो जो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं।
और सालाना जो उनका इनकम होगा वो जो साठ हज़ार रुपये से कम होना चाहिए, तभी जो वो आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की बात करें तो यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि आपको आधार कार्ड, मूल निवास प्रमाण पत्र यानी कि आप लोगों को एक आवासीय बनवाना होगा, जाति प्रमाण पत्र, बीपीएल राशन कार्ड, लड़की की जन्मतिथि, आय प्रमाण पत्र, बैंक खाते का number, mobile number, passport size photo, लड़के और लड़की का जन्म प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, दहेज ना लेने का स्वप्रमाणित घोषणा पत्र। यानी कि दोस्तों आप लोगों को जो यहाँ पे दहेज ना लेने का स्वप्रमाणित जो है घोषणा पत्र देना होता है, जो कि आप लोगों को पीडीएफ में ही मिल जाएगा, यानी कि फॉर्म के साथ आपको प्रोवाइड करवा दिया जाता है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे लगाना होगा। डॉक्यूमेंट लगाने के बाद आपको आवेदन किस प्रकार से करना है उसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। तो आपको करना क्या, आपको नीचे आना है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे आप देख पाओगे दोस्तों फॉर ऑनलाइन अप्लाई का आपको यहाँ पे लिंक मिल जाता है। क्लिक here पे क्लिक करके आप जो यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई पे जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फॉर्म डाउनलोड का लिंक मिल जाता है, तो क्लिक here पे जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो आपका जो ऑफलाइन फॉर्म है वो जो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। हालांकि दोस्तों आपको बता दें कि ये जो फॉर्म है ये फॉर्म थोड़ा सा पुराना फॉर्म है, यानी कि जो फॉर्म हमारे पास उपलब्ध था वही फॉर्म मैंने जो यहाँ पे लगा दिया है। लेकिन आपको करना क्या है, ये फॉर्म जो है नया फॉर्म आपको यहाँ पे मंगवाना है। नया फॉर्म कहाँ से मिलेगा उसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। तो यहाँ पे जो नया फॉर्म आपको मिलेगा वो जो है आपके ब्लॉक जो होता है वहाँ पे जाइएगा, वहाँ पे जो आप लोगों का काउंटर होता है जहाँ पे कि आसपास में आप देखते होंगे कि फॉर्म यहाँ पे बेचा जाता है, तो वहाँ पे आप जाकर बोलिएगा कि कन्या विवाह योजना का फॉर्म दे दीजिए, तो आप लोगों को जो यहाँ पे फॉर्म प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। और वहीं पे आप लोगों को जो पाँच से छः पेज का जो है एक फॉर्म प्रोवाइड करवाया जाएगा, जिसमें कि आपको जो यहाँ पे स्व घोषणा के साथ साथ जो है यहाँ पे शादी प्रमाण पत्र होता है वो भी आप लोगों का वहाँ पे बनाने का फॉर्म मिल जाएगा। यानी कि सब कुछ आप लोगों को वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोगों का जो फॉर्म मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख पाओगे कि यहाँ पे जो पर्सनल डिटेल होता है वो यहाँ पे मांगा जा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे आवेदन करते वक्त एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो आवेदन होगा वो जो है लड़की के प्रखंड में होगा, और लड़की के प्रखंड में के साथ साथ यहाँ पे जो आवेदन करता होंगे मैं श्रीमती, तो यहाँ पे जो लड़की का नाम यहाँ पे लिखाएगा, यानी कि लड़की का ही यहाँ पे आवेदन होगा और उनके ब्लॉक में ही जाकर ये जो है फॉर्म आपको जमा करना है। साथ में दोस्तों एक चीज़ का आपको और ध्यान देना है कि यहाँ पे जो शादी प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे बनवाना होता है, जो कि आपको इसी फॉर्म में मिल जाएगा। आपको नीचे करना है, नीचे करने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे कि विवाह निबंधन प्रमाण पत्र, तो ये जो प्रमाण पत्र है ये लगाना जो यहाँ पे अनिवार्य है। तो ये प्रमाण पत्र आपका जो है मुखिया के द्वारा बनाया जाता है, आपके जो ग्राम के मुखिया होंगे उन्हीं के द्वारा आप लोगों का जो ये बनाया जाता है। अगर आपको फॉर्म प्राप्त नहीं होता है या फिर विवाह निबंधन पत्र प्राप्त नहीं होता है, तो ऐसे में आपको करना क्या है, आपके जो गाँव के मुखिया होंगे उनसे जाकर मिलना होगा, वो जो आपको फॉर्म भी प्रोवाइड करवा देंगे, साथ में आपका जो विवाह निबंधन पत्र है वो भी आपका प्रोवाइड करवा देंगे। उनका सिग्नेचर के साथ साथ वहाँ पे जो है मोहर लगता है वो मोहर और सिग्नेचर लगाकर आप लोगों को यहाँ पे जो विवाह निबंधन पत्र दे देंगे। उसके बाद जो है आप लोगों को यहाँ पे ऑफलाइन आवेदन करना है। आवेदन पत्र में कुछ खास यहाँ पे भरने के लिए नहीं है दोस्तों, सिर्फ वही आप लोगों का जो है पर्सनल डिटेल होता है, यानी जो आप लोगों का खुद का जानकारी होता है वही देना होता है, जैसे नाम, उम्र, पिता का नाम, माता का नाम, लड़की का उम्र, लड़की का नाम, ये सारा चीज़ जो होता है आप लोगों को यहाँ पे देना होता है और आपका जो ये फॉर्म भरना होता है। तो इस तरीके से आप जो यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। हालांकि दोस्तों मैं कहूँगा कि आपको जो इस फॉर्म को यहाँ पे डाउनलोड करके इसको आपको प्रिंट करके नहीं भरना है, क्योंकि यहाँ पे जो ये फॉर्म है ये पुराना फॉर्म है, तो आपको नया फॉर्म यहाँ पे जाकर ले लेना होगा अपने ब्लॉक से या फिर अपने मुखिया से संपर्क करके आपको नया फॉर्म ले लेना होगा। उसके बाद उसी फॉर्म को भरकर आपको जो यहाँ पे जमा करना है।
इस प्रकार से आप दोस्तों यहाँ पर जो kanya vivah योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको बता दें कि जितना भी डॉक्यूमेंट मैंने आपको बताया है, अगर आपको याद नहीं रहता है तो आप जो इस वेबसाइट पे आ जाइएगा, यहाँ पे आपको जानकारी मिल जाएगा कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगाना है। सभी डॉक्यूमेंट का दोस्तों आप लोगों का जो एक फोटो कॉपी है वो जो है आपको फॉर्म के साथ यहाँ पे देना होता है। उसके बाद ही आपका फॉर्म यहाँ पे जमा होता है। उसके बाद आपका फॉर्म जो यहाँ पे आरटीपीएस काउंटर पे आपको जाकर जमा कर देना होता है। जमा करने के बाद आप लोगों को एक जो यहाँ पे रिसिप्ट दे दिया जाता है। उस रिसिप्ट के माध्यम से जो है आप लोगों का स्टेटस भी ट्रैक होता है। उसी के माध्यम से अगर आपका जो है अनुदान मिलता है तो वो भी आप जो यहाँ पे जान सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आप लोगों को जो यहाँ पे आवेदन करना होता है। I hope दोस्तों मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी कि किस प्रकार से आपको जो मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना में जो है आवेदन करना है। अब दोस्तों मैं जो स्टेप बाय स्टेप इसको भर के इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये जो फॉर्म है लगभग छः पेज का है। अगर मैं पूरा भरने की कोशिश करूंगा तो यहाँ पे जो बहुत ही ज़्यादा लंबा ये जो है वीडियो बन जाएगा। तो इसीलिए मैंने जो शॉर्ट में आपको जानकारी दे दिया। इसमें कोई भी खास डिटेल यहाँ पे नहीं मांगा जाता है, सिर्फ आपका जो खुद का जानकारी है वही जानकारी यहाँ पे डालना होता है और कुछ भी यहाँ पे जो है नहीं मांगा जाता है। फिर भी अगर किसी प्रकार की परेशानी होती तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको जो पूरी जानकारी दे दूंगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।